Hello Everyone मैं हूँ तब आज की सेशन में हम देखेंगे evolution of computer के बारे means history of computer यानि की computer का आविश्कार कब हुआ और किसने किया let's get started Blazik Pascal जो की एक scientist थे जिन्होंने सबसे पहले editing machine जोडने वाले यंतर का आविश्कार किया था अब आता है हमारा Blazik Pascal जो की एक scientist थे जिन्होंने सबसे पहले गुना करने वाले यंतर का आविश्कार किया था की बोर्ड मशीन का आविश्कार United State यानिकी USA में किया गया था 1880 इस्वी में जिसे हम आज भी यूज करते हैं चार्लेस वेबेस का जर्म 1791 इस्वी में हुआ था जो की 19 सेंचुरी में चार्लेस वेबेस एक Cambridge University में प्रोफेसर थे जिन्हें लोग आज भी फादर आफ कम्पूटर के नाम से बुलाते हैं Analytical Engine के बारे में तो सुनाई हो गया Analytical Engine का प्रस्ताव जनरल प्रपोजर के तोर पर रखा गया था जिसको डिजाइन लेज में चार्लेस वेबेस के दोरा किया गया था जिसके दोरा कंपूटर की शुरुवाद किया था मतलब पहला जनरल प्रोजर कंपूटर था वो चार्लेस वेबेस के दोरा ही डिजाइन किया गया था यह जो वीडियो आप देख रहे हैं यह analytical engine की है इसमें दिखाया गया है कि analytical engine किस तरह से काम को करता है इस आदमें को देखे यह पहले इस panel को move कराता है और analytical engine machine user के instruction या we can say that command को लेता है उसे execute कराता है फिर paper roll पर print करा रेता है तो हमने जाना है कि analytical engine किस तरह से काम को करता है So guys are you liking my video so please like share and subscribe my youtube channel Okay thank you for watching this video